अरे बंद करो यार तुम्हारा ये सन उनतालीस का डायलॉग।
फिल्म इंडस्ट्री पे चल रहा था ये बोल बाला कि वेलकम 3 पे लग गया है ताला।
वाह, क्या राइम करा है आपने। बट ये क्या हो गया वेलकम 3 के साथ?
यार ये मुझे लग रहा है उनके तारे जो हैं वो जरा ठीक पोजीशन पे नहीं है, आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा किसी को, हम जानते हैं बहुत बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर को।
हम्म But welcome to the jungle welcome 3 जो होने वाली थी वो जियो स्टूडियोज ने अनाउंस करा था और अब उन्होंने वो डिलीट कर दी अनाउंसमेंट।
हाँ बिल्कुल जी बाजी आम नहीं करना यार, इसमें मजा नहीं आ रहा है। इतना बंदा भर लिया वेलकम 3 में इन लोगों ने, Akshay Kumar, Suniel Shetty, परेश रावल, वो ओजी हेरा फेरी वाली जोड़ी जो थी वो भर ली थी, Sanjay Dutt भर लिए थे, उसके अलावा राजपाल यादव, कृष्णा, वसूली भाई, शारिब हाशमी, मतलब लड़ी लगा, अरशद वारसी, श्रेयस तलपड़े, पूरा गोलमाल, पूरी सिंघम, पूरे हर जगह रोज क्या क्या भर लिया था आपने वेलकम 3 में, और उसके बाद स्टोरी लिखना भूल गए।
हम्म हम्म इनको नजर लग गई है। shooting करने से पहले इन्होंने सोशल मीडिया पर डाल दिया कि यार इतनी सारी बड़ी कास्ट है, सारे कॉमेडी जो करते हैं बॉलीवुड में उन सबको लेकर आ गए, तो यार नजर लग गई इनको और लोग छोड़ते गए एक एक कर कर।
हाँ। हाँ। हाँ, सुंदर सुंदर महिलाएं भी ले आए ये कि जैकलीन भी डाल देंगे, दिशा पाटनी भी डाल देंगे, और मतलब बिल्कुल अच्छी सी बना देंगे इसको।
हाँ।
लेकिन जो ओजी वेलकम के लोग थे, यानी मजनू भाई और उदय भाई, नाना पाटेकर और अनिल कपूर, इन्होंने तो पहले ही मना कर दिया था कि यार इसमें तो कोई स्टोरी नहीं है, ये स्क्रिप्ट कहाँ है, टेस्ट कहाँ है, <laughs> तो वो कोई टेस्ट था नहीं।
हम्म
तो ऑल दो, लेकिन नाना पाटेकर की एक वीडियो आई थी, अगर आपको याद हो, कि नाना पाटेकर से जब पूछा गया कि सर वेलकम की जब अनाउंसमेंट हुई उसके अंदर जब आपको नहीं देखा गया तो उदय भाई के बिना क्या वो वेलकम अधूरी नहीं है, तो नाना पाटेकर ने बोला था कि आ, उन्होंने नहीं लेना था मुझे तो उन्होंने नहीं लिया।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो नाना पाटेकर ने ये नहीं बोला कि मैंने रिजेक्ट करी है।
नहीं नहीं, उन्होंने एक और इंटरव्यू में बोला है कि हमारे पास आई थी स्क्रिप्ट, मेरे पास और अनिल कपूर के पास आई थी, पर हमें उतना मजा नहीं आया, स्क्रिप्ट में वो बात ही नहीं थी।
हम्म अच्छा, हाँ, कि क्या है <laughs> कि जो सड़क से उठा के स्टार बना दे।
हाँ, तो उन्होंने देखी तो नाना पाटेकर और अनिल कपूर तो पहले ही आउट हो गए, फिर Sanjay Dutt भी थे उसके अंदर, उनकी डेट से क्लैश हो गया, ऐसा उन्होंने बोला।
हम्म हाँ, Sanjay Dutt की डेट्स क्लैश हुई, प्लस उन्होंने कहा कि यार मैं अभी अभी कैंसर से रिकवर कर रहा हूँ और जो जिस तरीके के स्टंट्स करवा रहे हैं मुझे लगा था कॉमेडी पिक्चर होगी, <laughs> आपने तो ये बिल्कुल एक्शन फिल्म बना दी, तो ये मेरे से हो नहीं पाएगा, तो इस वजह से Sanjay Dutt भी कट लिए हैं।
हम्म हम्म भी बाहर हो गए। इनके जो डायरेक्टर हैं अहमद खान, उन पे थोड़ा भरोसा नहीं है यार, क्योंकि ये बागी 2, बागी 3, राष्ट्र कवच ओम जैसी पिक्चरें जो इन्होंने बनाई हैं, उससे मुझे इनको वेलकम 3 की फ्रेंचाइज हैंडल करते हुए यार थोड़ी घबराहट सी हो रही है।
हम्म हम्म ओहो, हाँ बिल्कुल, मतलब अहमद खान कोरियोग्राफर थे, बहुत बढ़िया कोरियोग्राफर थे, और शुरुआत से मतलब मिस्टर इंडिया में वो एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट आए थे, और उसके बाद 2004 और 2005 में उन्होंने दो फिल्में बनाई थी, लकीर और फूल एंड फाइनल, जो कि एक में Sanjay Dutt थे, एक में शाहिद कपूर, सनी देओल और विवेक ओबरॉय, ये लोग सब लोग थे।
हम्म हम्म हम्म
पर वो फिल्में मुझे लगता है फिर भी ठीक थी, लेकिन जब वो 11 साल, उसके बाद एक 11 साल 12 साल का ब्रेक लिया उन्होंने, उसके बाद 2018 में उन्होंने बनाई सीधा बागी 2 टाइगर श्रॉफ के साथ।
हम्म हम्म
फिर उनको लगा कि ये तो मैंने बहुत बढ़िया बना दी,
पर उन्होंने हीरोपंती 2 भी बनाई है।
हीरोपंती 2, उनको टाइगर श्रॉफ और मैं बता रहा हूँ कुछ तो सेटिंग है।
पर आप ये बताइए कि ये बारह साल में हो क्या गया उन्हें?
हाँ बारह साल में जब आपने इतनी अच्छी अच्छी दो फिल्में डायरेक्ट करी, उसके बाद आपको एकदम से आपने बागी टू, बागी थ्री, हीरोपंती टू, राष्ट्र कवच ओम, उसके तो खैर प्रोड्यूसर थे, डायरेक्टर नहीं थे, पर अब जो वेलकम और अब बागी फोर भी बना रहे हैं।
हम्म। गट्स है मुझे लगता है।
गट्स है यार, मुझे नहीं लगता एक भी बागी किसी को अच्छी लगी, एक भी। शायद बागी वन फिर भी लोगों ने हल्की बहुत अप्रिशिएट करी होगी क्योंकि टाइगर श्रॉफ नए नए आए थे, सबने कहा जैकी श्रॉफ के लड़के हैं तो कुछ बढ़िया करेंगे, लेकिन उनसे हो नहीं पाया। पर जैकी श्रॉफ से याद आया, जैकी श्रॉफ है,
हम्म कि वो आ गए हैं, जैकी श्रॉफ भी आ गए और आफ्ताब शिवदासानी बहुत ही पुराने एक्टर वापस आ गए हैं वेलकम थ्री में।
ओहो मस्ती में यार। ये आप सोच रहे हैं कि कहीं से भी हम कॉमेडी निकलवा ले, कुछ कॉमेडी बन जाए। सिर्फ कॉमेडी एक्टर्स लेने से कॉमेडी नहीं हो जाती, आपको एक स्क्रिप्ट राइटर, एक डायलॉग राइटर भी चाहिए।
हम्म।
अभी अभी प्राइम पे एक वो आई है डॉक्यूमेंट्री सलीम जावेद जी के ऊपर, आप वो देखिए और थोड़ा सीखिए उससे कि आपको स्टोरी चाहिए, आपको डायलॉग्स चाहिए, कुछ सिर्फ। और डायरेक्शन से तो वैसे ही आप मुंह मोड़ लो क्योंकि अहमद खान कर रहे हैं तो आप सोचो उसमें कुछ होगा नहीं।
और इन्होंने हीरोइंस में दिशा पाटनी, जैकलिन तो ली हैं, बट टू थाउजेंड्स की जो लारा दत्ता और रवीना टंडन है उनको भी ले लिया है कि यार ये नाइन्टीज और टू थाउजेंड में जो चल रहे थे उनको भी ले लो, काश चल जाए पिक्चर ऐसे।
हम्म रवीना टंडन है, हाँ तो आप सिर्फ क्या सिर्फ पोस्टर चलवाना है आपने <laughs> या पिक्चर चलवानी है? और Akshay Kumar का तो देखो साफ है, उनको पैसा आ रहा है, उन्होंने 40-50 दिन में पिक्चर करनी है, बस उनका काम सेट है, तो उनको तो स्क्रिप्ट स्टोरी इन सब चीज़ों से कोई मतलब है नहीं।
हम्म।
और वैसे भी 12-15 फिल्में उनकी इकट्ठे फ्लॉप हो चुकी है। अब Akshay Kumar ने बोल लिया यार जो आ रहा है आने दे बेटे।
और उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी पूछा गया कि आपकी पिक्चरें फ्लॉप हो रही हैं, तो उन्होंने बोला मरा थोड़ी ना हूँ, वापस आ जाऊंगा, कोई आ कर लूंगा अच्छी पिक्चर।
हाँ
तो Akshay Kumar को तो इतना फर्क नहीं पड़ रहा, मुझे लगता है जो बाकी कास्ट है उनको भी लगा होगा कि यार ये वेकेशन हो रही है, सब लोग <laughs> नाइन्टीज टू थाउजेंड के लोग मिलकर कॉमेडी वाले एक पिक्चर बनाओ, चालीस दिन की तो बनाते हैं वो पिक्चर Akshay Kumar.
हम्म हाँ हाँ चालीस कह रहा दो महीने की ट्रिप तो करेंगे।
हाँ।
<laughs> मैं आ, Suniel Shetty और परेश रावल सब लोग मिलके बैठ के मजे करेंगे, क्रिकेट खेल रहे हैं वहां पे, यही हो रहा है। मुझे लग रहा है वेलकम थ्री में और कुछ हो नहीं रहा।
हाँ।
और हाँ, जो लोग सोच रहे हैं कि वेलकम थ्री बंद हो गई है, नहीं, वेलकम थ्री बंद नहीं हुई है, पता नहीं कैसे वो अभी भी चल रही है, क्योंकि जैकी श्रॉफ और आफ्ताब के आने पे वो Sanjay Dutt वाली कमी जो है वो शायद जैकी श्रॉफ पूरा कर रहे हैं, और एक आध और किसी तरीके से वो लोग आफ्ताब को भी घुसा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
समझ नहीं आ रहा कैसी होगी वेलकम थ्री, मुझे तो बहुत कम उम्मीदें हैं। कह तो ये रहे थे कि ये क्रिसमस पे आने वाली है 2024 पे, बट मुझे अब ऐसा लग रहा है कि इसका ट्रेलर ही जियो स्टूडियोज ने अपना हाथ पीछे खींच लिया है, शायद <laughs> ये मूवी 25 दिसंबर को इस क्रिसमस पे ना रिलीज हो 2024 में।
हम्म। डिले हो जाएगी। और ये बॉलीवुड में सीक्वल का श्राप भी तो चल रहा है कि सीक्वल्स चल ही कहाँ रहे हैं, स्त्री टू चल गई बस, देखी क्योंकि वो स्त्री थी।
हाँ किसी स्त्री टू <laughs> हाँ वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती।
<laughs> पर ये आदमियों की नहीं चल रही है।
हाँ अब आपने इसमें स्त्री ली है जैकलिन फर्नांडिस और दिशा पाटनी, <laughs> आप बताओ कैसे कैसे चल पाएंगे?
इसमें उनमें क्या प्रॉब्लम है?
उन्होंने क्या एक अच्छी एक्टिंग वाली पिक्चर बता दे जिसमें जैकलिन फर्नांडिस और दिशा पाटनी ने अच्छी एक्टिंग करी हो,
तो एक्टिंग तो बहुत एक्टर्स नहीं करते पर उनकी पिक्चरें चलती हैं।
जैसे
सलमान भाई। सलमान भाई क्या किस लिए उनकी भाईगिरी की वजह से चलती है उनकी एक्टिंग
सलमान भाई का, सलमान भाई का क्यों बजरंगी भाईजान में अच्छी एक्टिंग नहीं थी सलमान खान की?
अच्छी एक्टिंग थी। सॉरी मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ। ये दिशा पाटनी जो है मुझे लगता है अच्छी कर लेंगी।
हाँ <laughs> अच्छी बॉडी बना लिया उन्होंने, बहुत बढ़िया, बिल्कुल अमेजिंग बॉडी बना ली उन्होंने जैकलिन ने भी।
जैकलिन फर्नांडिस भी। जी।
और इन दोनों का तो बढ़िया कंपटीशन चल रहा है आने वाली जो ये पीढ़ी है <laughs> एक्ट्रेसेस की।
हम्म। हम्म।
लेकिन आप लोग बताओ, आपको क्या लग रहा है कि ये वेलकम 3 जो है ये कब रिलीज होगी? इस क्रिसमस पे तो नहीं होती हुई लग रही। और आप लोग बताओ कब होगी, कितना पैसा कमाएगी, क्या हिट होगी, क्या फ्लॉप होगी, और कितने एक्टर्स आपको लग रहा है और छोड़ के जाएंगे अभी, ये आप फटाफट से कमेंट में बता दो। तब तक हम चलते हैं आपके लिए और वीडियोस बनाने के लिए। मेरा नाम है prashant kapoor और आप देख रहे हैं स्विच।
मेरा नाम है सान्या।